अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले। नमस्कार, SM news में आपका स्वागत है। मैं सुरेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं SM news channel. आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। बसपा बहुजन समाज का जो इतिहास रचा वो रचा बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, उसके बाद रचा काशीराम साहब ने, लेकिन उन दोनों की जो बातें और विचारों को जन जन तक पहुंचाया, उसको फैलाया समय प्रकाशन ने। आज हमारे साथ वो महान शख्सियत मौजूद हैं, शांति स्वरूप बौद्ध जी। शांति स्वरूप जी, आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
मैं भी SM channel के प्रति अपनी शुभकामनाएं देते हुए धन्यवाद करता हूँ।
Thank you sir, thank you so much. Shanti ji, एक मेरे को बात आपसे पूछनी थी कि जो बहुजन समाज की आप ढेरों सारी किताबें छापते हैं, उसमें बहन जी की, बाबा साहब की, मान्यवर काशीराम साहब की बहुत सारी बुक्सें छापी हैं, तो उसमें कहीं ना कहीं बहुजन समाज की और बसपा सुप्रीमो के बारे में कहा जाता है कि जो वो कई बार पार्टी से बहुत लोगों को निकाल देते हैं और निकालने के बाद उसको वापस नहीं लेते हैं। इसका क्या कारण होता है? इस तरीके से पार्टी अगर बहुत लोगों को निकालते रहेंगे तो पार्टी बहुत ज़्यादा खंडित हो जाएगी। इसके बारे में आप क्या कहेंगे?
नहीं, क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग निकाले गए हैं पार्टी से और लगातार निकाले जा रहे हैं, इसलिए इधर ज़्यादा ध्यान जाता है। यद्यपि ये एक कटु सत्य है कि सारी पार्टियाँ ही अपने वर्करों को जो उनका अनुकूल नहीं चलते हैं उनको निकालते हैं। एक तो ये तो एक्सट्रीम एक्शन होता है किसी को निकाल देना। एक कई एक्शन ऐसे होते हैं जिसमें एक वर्कर को भाई अभी आप इनको पद से हटा देते हैं, अभी किसी और को ले आते हैं और इनसे आप फला सेवा लेंगे, ये भी एक होता है। जैसे मैं समझता हूँ कि अभी भी बहुत सारे हमने प्रभारी वगैरह इधर से उधर होते देखे हैं, मगर एकदम से ऐसा व्यवहार कर देना कि कार्यकर्ता आपका विरोधी हो जाए, हमें इससे बचना पड़ेगा। हमारे पास पहले तो लोग बहुत कम हैं, हमारे पास वर्कर बहुत कम हैं, और अगर हम गुड़ ना दें गुड़ की सी बात देना सीख लें, गुड़ ना दें गुड़ की सी बात मतलब उनका दिल रखने का एक व्यवहार सीख लें, तो मैं समझता हूँ ये टूटन रुक जाएगी। आज टूटन का ये दुष्परिणाम है कि आज जो उत्तर प्रदेश की सरकार में अधिकतर मंत्री वो हैं जो हमारे bsp मूवमेंट से उपेक्षित किए गए थे और निकाले गए थे। और आपको ये पता है कि मैं किसी को निकालूंगी तो तुरंत दुश्मन उसको अख्तियार कर लेंगे। तो हालांकि बहन जी की उपलब्धियां बहुत ज़्यादा हैं, और सबसे बड़ी बात तो यह है कि बहन जी ने आकर के जो एक हमारे इस देश की मूल संस्कृति है, जिसको बहुजन संस्कृति कह सकते हैं, बौद्ध संस्कृति कह सकते हैं, उसके प्रति एक दीवानगी जो इस नई पीढ़ी में आई है वो तो बहन जी की देन है, bsp की देन है। आज हर एक आदमी जो घर घर में पार्टियां बना रहा है, ये एक जो सबसे बड़ी विकृति समाज को तोड़ने के लिए क्या शुरू हो गई है, जो भी आ रहा है वो नई पार्टी बना रहा है। मेरे कई मित्र मेरी इस बात से नाराज़ हो जाते हैं, मगर मैं सही कह रहा हूँ। उनके नाराज़ होने के बाद भी मैं सही कह रहा हूँ। कितनी पार्टी बनाओगे? अरे एक वोट से अटल बिहारी वाजपेयी की पहली सरकार गिरी थी। जब तुमको पता है एक वोट से सरकार बनती है, एक वोट से सरकार गिरती है, तो तुम्हारे इन पार्टी बनाने का मतलब क्या है कि पूर्व स्थापित पार्टियों के रास्ते में तुम रोड अटका रहे हो। तो आज जो ये घर घर में जो पार्टी बन रही है ना, उसके लिए भी दोषी बहन जी हैं। कारण क्या है कि वो सब मुख्यमंत्री बनने के सपने देखते हैं, प्रधानमंत्री बनने के सपने देखते हैं, MP बनने के, राज्यसभा मेंबर बनने के, MLA बनने के, MLC बनने के सपने देखते हैं और घर घर में फिर संगठन और घर घर में फिर पार्टियां बन रही हैं। त्याग कोई करता नहीं, आंदोलन की पहचान नहीं, आंदोलन चलाना आता नहीं, हाँ सपने देखने आते हैं। अरे सपना तुम चांद पर जाने के लिए देख लो, मगर उसके साधन भी तो होने चाहिए ना। अगर ऐसे तुम सपने देखोगे जो पूरे ना हो सकें तो उसका नुकसान तो समाज को भुगतना पड़ेगा ना। आज हो क्या रहा है, बहन जी ने एक सांस्कृतिक उत्थान करके दिखाया है। मेरे एक मित्र हैं, लेखक हैं, यहाँ एक बार आए जब बहन जी की सरकार थी, तीसरी सरकार, तब तक वो और भी बड़े बड़े निर्माण नहीं हो पाए थे। वो आकर के बोले, अरे शान जी आपको पता है ये तुम्हारी बहन जी ने सारा लखनऊ घेर लिया। तो मैंने उसको कहा कि ये तुम बहन जी की प्रशंसा कर रहे हो या आलोचना कर रहे हो? अरे हमारा कोई व्यक्ति अब तक जो जिसकी कमर खाली कोड़े सहन करने के लिए होती थी, जिसका मान, जिसका जीवन अपमान सहने के लिए होता था, उस समाज में कोई पैदा होकर के, ये तो तुम कह रहे हो सर्टिफिकेट दे रहे हो ना, सारा लखनऊ अम्बेडकर मय कर दिया, तो ये तो बहुत बड़ी उपलब्धि है। अब बहन जी ने लखनऊ को कहते पत्थर से पाट दिया। अरे बेवकूफ़ो, संसार का सबसे बड़ा कल्याणकारी राजा सम्राट अशोक, जब पेपर नहीं होता था, लिपि भी विकसित नहीं थी, उस समय उन्होंने पत्थरों से लिख लिख करके संदेश दिए, वो पत्थरों की किताबें बनाई। आज उनका नाम सारी दुनिया में है। बहन जी ने क्या गुनाह कर दिया? बहन जी ने यह गुनाह कर दिया कि उन्होंने मात्र 600 करोड़ रुपए में सारा नोएडा, सारा कानपुर और सारा लखनऊ बहुजन संस्कृति का अनुकूल कर दिया। और तुमने क्या किया, उससे 5 गुना रकम एक मूर्ति में लगा दी।
ये तो तुम्हें जो बिल मिला ना वहाँ से वो रकम तुम बताते हो, असल में तो सबको पता है कि 275 करोड़ रुपए में वो मूर्ति बनी है, उसके तथ्य सामने आ गए हैं। बहन mayawati ने कोई धंधेबाजी नहीं की, इसीलिए तुम इस तरीके की बात करते हो। तो आज साथियों ये बिल्कुल तय है कि बाहर खदेड़ने का जो काम अब तक हुआ हुआ, अब आओ घर वापसी की तरफ चलें। जो हमारे साथी हमसे रूठे हैं, हमसे नाराज़ हैं, हमको अगर हमसे सवाल करता तो सवाल करना बुरी बात नहीं है, हम उनको संतुष्ट करें, उनकी बातों का जवाब दें, मगर जवाब देकर भी और उनकी बातें सुनकर भी हम साथ मिल मिल कर के चलें तो मैं समझता हूं कि आने वाला भविष्य बहुजन राजनीति का भविष्य होगा, उसे कोई रोक नहीं सकता। हमारे कार्यकर्ताओं को, हमारे जितने भी कैडरिस्ट हैं, अभी कैडरिस्ट हम बेशक कह लें, अभी कैडरिस्ट होने का काम तो ख़त्म ही हो गया ना। आइए सब, आइए आइए, कैडरिस्ट होने का काम तो ख़त्म ही है, वो तो कैडरिस्ट पैनल खड़े करने पड़ेंगे, मेहनत करनी पड़ेगी, और वो सब सारा सिस्टम सारा मेथड आपके पास है, उसको आरंभ कीजिए। और हमारे जैसे लोग जो थोड़ा बहुत जितना सहयोग हमसे बनता है हम तो करेंगे ही, हमेशा करेंगे, उसमें कोई रुकावट आएगी नहीं, आने भी नहीं देंगे। मगर हम अपने सामाजिक आधार पर बहुजन संस्कृति को पूरे ऊंचे शिखर पर ले जाने पर लगे हैं, उस पर ले जाने पर लगे रहेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ मैं SM news channel को, जिन्होंने मुझे इस योग्य समझा कि मैं कुछ कह सकूं, मैं धन्यवाद अर्पित करता हूं। इन्हीं शब्दों के साथ जय भीम।
धन्यवाद सर, thank you. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।